हेलो फ्रेंड्स, मैं अर्चना मौर्य और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने इस छोटे से परिवार में। दोस्तों, हम पढ़ेंगे भारतीय शिक्षा के इतिहास के बारे में और भारतीय शिक्षा के इतिहास के बारे में आज का जो हमारा चैप्टर है वो है Charter Act 1813 यानी 1813 का आज्ञा पत्र। चूँकि यह भारतीय शिक्षा का इतिहास है और इतिहास को जानने के लिए हमें इतिहास की पृष्ठभूमि को जानना आवश्यक होता है, तो चलिए इतिहास की पृष्ठभूमि को जानते हैं, यानी कि 1813 का जो Charter Act है इसकी पृष्ठभूमि को जानते हैं और इससे जो भी क्वेश्चन आते हैं उनको कंफर्म करते हैं। फ्रेंड्स, आपको एक बात बता दें कि जो ये जो 1813 का जो Charter Act है ये टॉपिक BA, बीएड और साथ ही साथ D.El.Ed में भी आता है। तो चलिए देखते हैं इस टॉपिक को। 1813 का Charter Act, कंपनी का आज्ञा पत्र प्रत्येक 20 वर्ष के बाद पुनरावर्तन हेतु तो इंग्लैंड की संसद में पेश होता था। कंपनी का पार्लिया कंपनी का आज्ञा पत्र से तात्पर्य है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, यानी कि 1813 का जब समय चल रहा था उस वक्त भारत में अंग्रेजों का शासन चल रहा था और शिक्षा व्यवस्था भी अंग्रेजों के हाथों में थी। उस वक्त जो भी शिक्षा व्यवस्था भारत में लागू होती थी उसका एक प्रारूप आता था जिसे Charter Act या आज्ञा पत्र कहा जाता था। जो भी आज्ञा पत्र आते थे वो 20 वर्षों के लिए आते थे और 20 वर्षों के बाद वह संशोधन के लिए या उसमें नवीनीकरण के लिए उसे फिर से इंग्लैंड की संसद में पेश किया जाता था और उसमें जो भी नवीनीकरण करना होता था नवीनीकरण करके फिर से 20 वर्षों के लिए उसे लागू किया जाता था। तो कंपनी का आज्ञा पत्र जब 20 वर्ष बाद ये 1813 का जब Charter Act था, इससे पहले का जो 20 वर्ष पहले जो था वो 1793 था। 1793 का जब Charter Act इंग्लैंड की संसद में पेश किया गया था उस वक्त रॉबर्ट विल्बरफोर्स, जो कि ब्रिटिश पार्लियामेंट का एक सदस्य था, उसने चार्ल्स ग्रांट और कुछ ईसाई मिशनरियों के विचारों का समर्थन कहा और ब्रिटिश पार्लियामेंट में इस बात को इस बात को कहा या एक प्रस्ताव रखा जिसमें कहा गया कि 1793 की आज्ञा पत्र में एक ऐसी धारा जोड़ी जाए जिससे जो यूरोपीय मिशनरियां हैं वो भारत में जाएं और अपने धर्म और ईसाई धर्म और ईसाई धर्म की शिक्षा का प्रचार प्रसार करें, यानी कि उनको इसकी खुली छूट दी जाए। उस वक्त रॉबर्ट विल्बरफोर्स की जो बातें हैं, उसका जो प्रस्ताव है, उस वक्त इसका सम, उससे समर्थन नहीं मिला और साथ ही एक अन्य सदस्य रेंडल जैक्सन ने इसका विरोध किया। अंततः उस वक्त तो यह बात ठहर गई, कुछ समय के लिए शांत हो गई, लेकिन फिर जब आता है 1813 का जब पुनरावर्तन आता है, 1813 का जो Charter Act पुनरावर्तन के लिए ब्रिटिश ब्रिटिश यानी कि इंग्लैंड के संसद में जब पेश किया जाता है, उस वक्त जो उनकी बात ठहरी हुई थी, रुकी हुई ये जो विचारधारा थी, यह फिर से ज्वलंत रूप ले लेती है और 1813 में फिर से ईसाई मिशनरी और चार्ल्स ग्रांट इन प्रस्ताव की मांग करते हैं और उस वक्त उन्हें अधिकतर सदस्यों का समर्थन प्राप्त हुआ और इससे संबंधित तीन धाराएं संसद में रखी गईं और रखी ही नहीं गई बल्कि उन धाराओं को पास भी कर दिया गया। तो वो धाराएं क्या थी उसको देखते हैं। दोस्तों, जो धाराएं रखी गई उसमें पहली जो धारा थी वो था किसी भी यूरोपीय देश में मिशनरियों का, किसी भी यूरोपीय देश की मिशनरियों को भारत में प्रवेश करने तथा ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार करने की पूरी छूट थी। यानी कि यूरोप के किसी भी देश की कोई भी कोई भी मिशनरी हो वो भारत में आ सकता है और साथ ही साथ अपने धर्म का, अपनी शिक्षा का प्रचार प्रसार भारत में कर सकता है। यानी कि भारत के दरवाजे यूरोपीय मिशनरियों के लिए भी खोल दिए गए। दूसरा था ईस्ट इंडिया कंपनी का अब यह उत्तरदायित्व होगा कि वह अपनी शासित प्रदेशों में शिक्षा की व्यवस्था करे। यानी कि जो भारतीय शिक्षा थी अब तक ब्रिटिश शासन के अधीन थी, लेकिन अब डायरेक्ट कंपनी के हाथों में चली गई। अब जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है शिक्षा का दायित्व तो उसके हाथों में चला गया। और तीसरा जो धारा था वह था प्रतिवर्ष कम से कम एक लाख रुपए की धनराशि साहित्य के रखरखाव एवं विकास तथा भारतीय विद्वानों को प्रोत्साहन और भारत में ब्रिटिश शासित लोगों को विज्ञान का ज्ञान कराया जाए। यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में एक लाख रुपए के निवेश की बात कही गई, यानी कि प्रत्येक वर्ष एक लाख रुपए की धनराशि शिक्षा के क्षेत्र में दी जाएगी। और वो धनराशि किस लिए दी गई? भारतीय साहित्य और भारतीय विद्वानों को प्रशिक्षित करने के लिए। और ये जो धनराशि थी धारा तिरालीस में वर्णित थी, यानी कि एक लाख रुपए की जो धनराशि थी वो धारा तिरालीस में वर्णित थी। दोस्तों, एक बात तो याद रखिएगा कि इससे पहले कोई भी ऐसा एक्ट या Charter Act या कोई भी ऐसा नियम नहीं बना था जिसमें शिक्षा से शिक्षा में धन व्यय, धनराशि के व्यय की बात कही गई थी। यह पहला ऐसा Charter Act था या फिर यूँ कहें कि शिक्षा संबंधी जो पहला नियम था जिसमें शिक्षा में धन व्यय की बात, धन सुलभ कराने की बात कही गई और वो भी जो धन था एक लाख रुपए तक रुपए का था। धारा तिरालीस में वर्णित एक लाख रुपए की धनराशि को लेकर बड़ी भ्रांति थी, यानी कि जो धारा तिरालीस में एक लाख रुपए की जो धनराशि थी उसको लेकर काफ़ी कंफ्यूजन हो गए थे। कंपनी के जो अधिकारी थे वो साहित्य तथा भारतीय विद्वान दोनों शब्दों का भिन्न भिन्न अर्थ ले रहे थे, यानी कि कुछ साहित्य से अर्थ भारतीय साहित्य से और कुछ साहित्य से कुछ पाश्चात्य साहित्य से। ये जो एक लाख रुपए की बात थी इसके लिए कई विचारधाराएं सामने आई। कुछ विचारधाराएं ऐसी थी कि ये जो भारतीय साहित्य है और भारतीय विद्वान है, कुछ लोगों ने कहा कि यह भारतीयों के लिए है, भारतीय विद्वानों के लिए है, भारतीय सभ्यता के लिए है, और कुछ लोगों ने कहा कि यह पाश्चात्य सभ्यता के लिए है। यानी कि यही जो था वो प्राच्य पाश्चात्य विवाद का कारण भी बनता है। प्राच्य यानी कि भारतीय भाषाएं, जो भी हमारी पुरानी परंपराएं चली आ रही हैं, प्राचीन भाषा और प्राचीन जो साहित्य चली आ रही है वो प्राच्य में आता था। इसमें भारत में हिंदी, संस्कृत, अरबी और फारसी का ज्ञान होता था, जबकि जो पाश्चात्य शिक्षा था उसमें लैटिन और अंग्रेजी का स्थान था। तो यह एक विवाद खड़ा हो गया। कह रहा भारतीय साहित्य का अर्थ कुछ लोग संस्कृत, हिंदी, अरबी, फारसी साहित्य से, तो कुछ लोग भारतीय भाषाओं से ले रहे थे और कुछ पाश्चात्य साहित्य से अर्थात अंग्रेजी एवं लैटिन से ले रहे थे। यही बात कह रहा परिणाम यह हुआ कि किस की कंपनी द्वारा खर्च किए जाने वाले जो एक लाख रुपए की धनराशि थी उसका कोई निश्चित नियम नहीं बन पाया कि यह धनराशि कहाँ पर खर्च किया जाए। और 20 वर्षों तक यानी कि 1833 तक यह जो रकम थी वह भिन्न भिन्न रूपों में व्यय होती रही। यानी कि यह अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया कि ये जो साहित्य शब्द है, साहित्य विद्वान और साहित्य जो भारतीय साहित्य है वो किसके लिए है। और इसी विवाद, ये जो है प्राच्य पाश्चात्य विवाद का कारण बना और इस जो धनराशि है इस धनराशि को 30 वर्षों तक अलग अलग रूपों में, भिन्न भिन्न जो रूपों में बांटा गया, लेकिन इसका एक निश्चित नियम नहीं बना था कि कहाँ पर कोई एक प्रारूप नहीं बना था कि किस प्रारूप में, किस जगह पे, किस क्षेत्र में इसे बांटा जाए। कह रहा लेकिन भारतीयों के शिक्षा का स्वरूप, माध्यम तथा व्यवस्था कैसी हो, इस संदर्भ में दो विचारधाराएं उभर कर सामने आई। एक तो प्राच्यवादी वर्ग और दूसरा पाश्चात्यवादी वर्ग। प्राच्यवादी जो भारतीय शिक्षा के समर्थक थे, भारतीय भाषाओं के समर्थक थे, और पाश्चात्यवादी जो कि अंग्रेजी शिक्षा यानी कि लैटिन भाषा और अंग्रेजी भाषा के समर्थक थे। कह रहा प्राच्य पाश्चात्य विवाद का मुख्य कारण क्या था? प्राच्य पाश्चात्य जो विवाद है उसका मुख्य कारण क्या हो सकता है? विवाद का जो मुख्य कारण था वह था 1813 के आज्ञापत्र की तिरालीसवीं जो तिरालीसवीं धारा था उसमें प्रयोग किए गए शब्द, वो दो शब्द थे, साहित्य और भारतीय विद्वान। इन दो संप्रतियों की व्याख्या विद्वानों ने अर्थात प्राच्य तथा पाश्चात्य समर्थकों ने अपने अपने ढंग से किया। Charter Act की सार्थकता इन्हीं दो विवादित प्रश्नों यानी इन्हीं दो विवादित बिंदुओं पर सीमित होकर रह गई। यानी कि कुछ ने प्राच्य प्राच्य साहित्य और प्राच्य शिक्षा की बात कही, यानी कि भारतीय विद्वान का जो कहना था कि ये जो भारतीय साहित्य है भारतीय भाषाओं के लिए है, और कुछ लोगों का मानना था यानी कि जो पाश्चात्य थे और जो अंग्रेज थे उनका मानना था कि ये जो भाषा है, ये जो साहित्य शब्द है वो अंग्रेजी साहित्य के लिए है।
अब तक हमने प्राच्य और पाश्चात्य विवाद देखा, प्राच्य पाश्चात्य विवाद के कारण देखा। अब देखते हैं कि प्राच्यवादी वर्ग में कितने लोग, कौन से लोग आते हैं और पाश्चात्यवादी में कौन लोग आते हैं। तो देखिए प्राच्यवादी वर्ग कह रहा प्राच्यवादी वर्ग में कंपनी के वरिष्ठ एवं वरिष्ठ एवं अनुभवी अधिकारी आते थे। जो अनुभवी अधिकारी थे वो प्राच्यवादी वर्ग में आते थे। और साथ ही साथ इस इन सदस्यों में दो मुख्य थे। एक जो था वो समिति का मंत्री विल्सन था और दूसरा बंगाल का शिक्षा सचिव प्रिंसेप था, यानी कि जेम्स प्रिंसेप। और जेम्स प्रिंसेप प्राच्यवादी दल का नेता भी था। ये लोग जो थे वो धारा तिरालीस में वर्णित साहित्य शब्द और उसके अंतर्गत भारतीय साहित्य तथा भारतीय विद्वान शब्द से आशय भारतीय भाषा, साहित्य और ज्ञान विज्ञान का ज्ञान रखने वाले व्यक्तियों से लेते थे। प्राच्यवादी जो वर्ग के लोग चाहते थे कि भारत में भारतीय भाषाओं के माध्यम से शिक्षा की व्यवस्था की जाए, लेकिन कुछ ऐसे उदारवादी भी थे जो चाहते थे कि पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का सामान्य ज्ञान भी कराना चाहिए। कह रहे इनके प्राच्यवादी ज्ञान विज्ञान एवं भाषा साहित्य का समर्थन करने के पीछे अलग अलग दृष्टिकोण या तर्क थे, यानी कि अलग अलग उन, उनके नज़रिए थे कि क्यों कराना चाहिए, जो थोड़ा बहुत ज्ञान पाश्चात्य शिक्षा का कराना चाहिए वो क्यों कराना चाहिए, इनके भी कुछ अलग अलग नज़रिए थे। कह रहे हैं कुछ लोग भारत के हित में सोचते थे, वे लोग कहते थे कि भारत की अपनी संस्कृति है और उसकी संस्कृति की रक्षा के लिए उसकी अपनी भाषा साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान की शिक्षा देना श्रेयस्कर है। कुछ लोग ब्रिटेन के पक्ष में सोचते थे कि भारतीयों को भारतीय भाषा के माध्यम से तथा भारतीय ज्ञान विज्ञान की शिक्षा देना ब्रिटिश सरकार की सलामती के लिए उपयुक्त होगा। और इसमें जो प्रिंसेप महोदय हैं उन्होंने कहा कि भारतीय पाश्चात्य भाषा ज्ञान विज्ञान की शिक्षा के योग्य नहीं है। जो भारतीय हैं वो पाश्चात्य भाषा का जो ज्ञान विज्ञान है उस शिक्षा के योग्य नहीं है, ये कहा था विल्सन महोदय ने, जो कि ये सचिव थे, ये समिति के मंत्री थे, जो समिति बनी थी उस समिति के मंत्री थे विल्सन महोदय। और जो जेम्स प्रिंसेप थे वो इस दल के नेता थे, जो प्राच्यवादी दल, दल था, इस दल के नेता थे। यानी कि ये दोनों मुख्य भूमिका निभाते हैं प्राच्यवादी दल में। कह रहा है कुछ का तर्क था कि इसका ज्ञान प्राप्त करके वह हमारे समकक्ष हो जाएंगे। कुछ ऐसे भी लोग थे, जो कंपनी थी उस कंपनी में कुछ ऐसे भी लोग थे वो जो चाह वो जो सोचते थे कि अगर इनको अंग्रेजी का ज्ञान दिया गया तो ये हमारे समकक्ष हो जाएंगे, हमारी बराबरी करने लगेंगे। और कुछ का तर्क था कि पाश्चात्य शिक्षा देने से यह हमारी सत्ता उखाड़ फेंकेंगे, यानी कि इनमें नवाचार हो जाएगा, पाश्चात्य शिक्षा का प्राप्त करने के बाद इनमें नवाचार हो जाएगा और ये अपनी स्वतंत्रता की रक्षा करेंगे और साथ ही साथ हमें या हमें समूल नाश कर देंगे, जिस प्रकार से हम अमेरिका में देख चुके हैं।
तो ये था प्राच्यवादियों का जो विचार था, ये था। अब हम देखते हैं पाश्चात्यवादी। पाश्चात्यवादी जो थे उनमें क्या था। कह रहे इस वर्ग में कंपनी के युवा अधिकारी थे। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें सिर्फ युवा अधिकारी थे, जबकि इससे पीछे जब हम प्राच्यवादी पढ़ते हैं उसमें वरिष्ठ और अनुभवी यानी कि बुजुर्ग भी लोग होते हैं, अनुभवी होते हैं, वो थे। प्राच्यवादी में जो दल का नेता था वो प्रिंसिप था, लेकिन जो पाश्चात्यवादी था इसमें कोई नेता नहीं था। इसमें लोग जो भी नवयुवक थे उन लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, कंपनी के नवयुवकों ने और नव अधिकारी ने, युवा अधिकारियों ने। इसका कोई नेता नहीं था। ये लोग साहित्य का अर्थ पाश्चात्य साहित्य से ले रहे थे। ये मानते थे कि साहित्य सिर्फ प्राची प्राच्य साहित्य नहीं हो सकता है, पाश्चात्य साहित्य भी साहित्य भी हो सकता था। तथा भारतीय विद्वानों का अर्थ पाश्चात्य साहित्य तथा ज्ञान विज्ञान की शिक्षा प्राप्त भारतीय विद्वानों से ले रहे थे। और ये मानते थे कि जो धारा तिरालीस में वर्णित जो भारतीय विद्वान है वो है पाश्चात्य शिक्षा प्राप्त किए हुए उन भारतीय विद्वानों से है जो उसको पाश्चात्य शिक्षा की नॉलेज है। ये चाहते थे कि भारतीयों की भारतीयों की शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी हो, इनको पाश्चात्य भाषा साहित्य का ज्ञान कराया जाए तथा कुछ ईसाई धर्म के कट्टरपंथी इस शिक्षा को अनिवार्य कराना चाहते थे। चाहते ही नहीं थे, कुछ ऐसे भी थे जो बिल्कुल अनिवार्य चाहते थे कि नहीं अंग्रेजी माध्यम ही बनाई जाए शिक्षा के लिए। इस वर्ग से संबंधित लोगों के द्वारा भी अपने अपने तरीके से पाश्चात्य शिक्षा का समर्थन किया। इसमें भारतीयों के हित में कुछ लोग ऐसा सोच रहे थे और यह मान रहे थे कि इससे भारतीय आधुनिक ज्ञान विज्ञान से परिचित होंगे और उन्नति करेंगे। यानी कि कुछ लोग ऐसे भी थे जो मानते थे कि भारतीय जो हैं वो आधुनिक ज्ञान विज्ञान से परिचित होंगे और अपना उन्नति विकास करेंगे, जिनमें राजा राम मोहन राय भी थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजा राम मोहन राय किस विचारधारा के समर्थक थे, तो याद रखिएगा वो पाश्चात्य चाहते थे। वो चाहते थे कि भारत में पाश्चात्य शिक्षा हो जिससे जो भारतीय हो उनमें नव नवाचार हो, वो अपनी स्वतंत्रता के बारे में सोचे। उनका मानना था कि पाश्चात्य शिक्षा के द्वारा ही लोग अपनी स्थिति को सोचेंगे और भारत से जो अंग्रेजी शासन है उसे उखाड़ उखाड़ फेंकेंगे, इसलिए वो पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे। कह ब्रिटेन के हित में भी कुछ लोग ऐसा सोच रहे थे कि हिंदुओं को पाश्चात्य भाषा साहित्य ज्ञान विज्ञान की शिक्षा दी जाए। उन लोगों का उसके लिए अपना अलग अलग मत था। यानी कि जो जो ब्रिटेन वासी थे, जो जो अंग्रेज अधिकारी थे, अगर वो भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षा देना चाहते थे तो ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ अंग्रेज भारतीयों का उद्धार करना चाहते थे। वो इतने उदार नहीं थे। उनके अपने अपने अलग अलग रीजन थे, अपने अलग तर्क थे। तर्क में क्या थे, कुछ तर्क यहाँ पे दिया हुआ है, जिसमें पहला है कि इसमें पश्चिमी भाषा संस्कृति का विकास होगा। वह चाहते थे कि हम अपनी सभ्यता को, अपनी संस्कृति का विस्तार करना और इससे अंग्रेजी शिक्षा दे करके यहाँ के लोगों में अपने साहित्य और अपनी शिक्षा का वो विस्तार कर सकते थे। दूसरा था, कुछ लोग ऐसा सोचते थे कि इससे घनिष्ठ कर्मचारी वर्ग की पूर्ति होगी, यानी कि शिक्षा देंगे, अंग्रेजी शिक्षा देंगे तो लोग वफादार बनेंगे, अंग्रेजी शासन के वफादार बनेंगे और उनके जो भी फरमान है, जो भी वो कराना चाहेंगे आसानी से करेंगे, कंपनी का विरोध नहीं करेंगे। कुछ लोग भारतीयों को अंतःकरण से अंग्रेजी बनाना चाहते थे। कुछ लोग ऐसा चाहते थे कि अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा संपूर्ण रूप से उन्हें अपने संस्कृति में ढाल दिया जाए, ताकि वह रक्त से भले ही भारतीय हों, लेकिन उनके अंदर जो विचार दौड़े, जो नैतिकता हो और जो भी उनकी भावनाएं हो, वो अंदर से पाश्चात्य हो, यानी कि अंग्रेजी हो। कुछ लोग इसलिए पाश्चात्य शिक्षा का समर्थन कर रहे थे क्योंकि वे मानते थे कि इससे ब्रिटिश शासन मजबूत होगा। अंततः विवाद का परिणाम यह हुआ कि धारा तिरालीस से संबंधित कोई स्पष्ट शैक्षिक नीति नहीं बन पाई और विवाद कंपनी के कर्मचारी वर्ग के बीच न रहकर अब भारतीय लोगों तथा ब्रिटिश संसद तक पहुंच गया। यानी कि अब तक ये जो विवाद था सिर्फ कंपनी के कर्मचारियों तक था, कंपनी में और कंपनी के कर्मचारियों के बीच था, लेकिन अब यह विवाद धीरे धीरे भारतीय लोगों यानी कि जन जन तक पहुंच गया और साथ ही साथ इस ब्रिटिश संसद में भी पहुंच गया। और इस विवाद के निपटारे के लिए ब्रिटिश संसद ने 1823 ईस्वी में 10 सदस्यों की एक टीम गठित की, किंतु इसका निराकरण निराकरण उस टीम ने भी नहीं निकाल पाया। और क्यों नहीं निकाला? क्योंकि टीम के दो दल बन गए, टीम में भी फूट पड़ गया और टीम के दो दल बन गए और इस दो दल बनने के कारण इसका उपाय नहीं निकाला जा चुका, यानी कि जो प्राच्य पाश्चात्य विवाद था उसका हल नहीं हुआ। 1813 का Charter Act का महत्व और प्रभाव क्या पड़ा भारतीय शिक्षा पर? कह रहे कंपनी ने 1813 के आज्ञा पत्र में यूरोपीय ईसाई मिशनरियों को आने के लिए खुली छूट देकर ईसाई मिशनरियों का प्रवेश ईसाई मिशनरियों के प्रवेश का रास्ता साफ कर दिया, जिससे परिणाम यह हुआ कि बड़ी संख्या में ईसाई मिशनरियों ने भारत में प्रवेश लिया तथा धार्मिक प्रचार प्रसार के साथ शिक्षा के प्रसार कार्य में भी तेजी आई। यानी कि 1813 का आज्ञा पत्र ही वह कारण है या फिर वह जरिया है जिसके द्वारा ईसाइयों का, ईसाई मिशनरियों का भारत में प्रवेश होता है, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार होता है और ईसाई शिक्षा का भी। उसके साथ उनके वजह से भारतीय सभ्यता, जो भारतीय भारत में शिक्षा का भी प्रचार प्रसार होता है।
कह रहे इससे प्रेरणा पाकर गैर ईसाई मिशनरी संगठन जैसे हिंदू संगठन आदि ने भी शिक्षण संस्थाएं बनाई और शिक्षा की व्यवस्था में अपना सहयोग दिया। यानी कि उनके शिक्षण कार्यों को देखकर वो लोग जो भारतीय थे उन्होंने भी सोचा कि ये कुछ ऐसे भारतीय थे, उन्होंने भी सोचा कि हमें भी अपने संस्कृति को, अपनी शिक्षा को आगे बढ़ाना चाहिए। तो इन लोगों ने भी शिक्षण संस्थाएं बनाई और शिक्षा की व्यवस्था में अपना सहयोग दिया। 1813 से 33 तक मिशनरियों ने शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम कार्य किया और साथ ही साथ ये जो 1823 से 33 तक यह विवाद चलता भी रहा। उसके बाद इसके सुधार के लिए जो कार्य किए गए वो आगे पढ़ा जाएगा। ये था हमारा 1813 का Charter Act. आपको यह कैसा लगा ये बताइएगा, और अगर आपके पास कोई सजेशन है तो सजेशन को ही बताइएगा, हम इंक्लूड करेंगे अगर कुछ कमियां रह गई हैं तो। फिलहाल ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है तो हो सकता है इसमें कमियां हो, हम बेहतर, इससे बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको इससे कुछ भी बेनिफिट हुआ हो तो please like share and subscribe करें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि लॉकडाउन में पढ़ाइयाँ बेहतर नहीं हो पाई हैं और ये B.Ed 1st year जिसके भी एग्ज़ाम होंगे उसका रिवीजन हो जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।